पन्ना की जमीन को ऐसे ही नहीं रत्नगर्भी धर्ती कहा जाता है यहां कब किसकी किसमत चमक जाए कहा नहीं जा सकता कुछ इसी प्रकार पन्ना नगर के सीमीपी गाउं की निवासी इंद्रजीत सरकार के साथ हुआ है इंद्रजीत को खदान के मिट्टी के पुराने धेर से 4.38 कैरेट का वेस कीमती हीरा मिला है जिसकी अनुमानित कीमत लगभग 17 लाग से जागा बताई जा रही है जिसे पुर निवासी इंद्रजीत पिता रविंद्रनाथ सरकार को पुरानी खदान की मिट्टी के धेर में राच चलते चलते एक चमकता हुव पत्थर दिखाई दिया जिसे देख यूवक ने उठा लिया जब यूवक घर लेकर पहुँचा और अपने पिता को दिखाया तो पि ने बताया कि यह उज्वल किस्म का हीरा है जिसका वजन 4.38 कैरेट है वहीं अभी हीरे को आगामी हीरा निलामी में रखा जाएगा इसके बाद हीरे से मिलने वाली रकम का 12% सरकार की रॉयल्टी और 1% टेक्सकार कर बाकी रकम हीरा धारक यूवक के खाते में भेर दी जाए या पन्ना के इतिहास में पहरी वार हुआ है जब रास्ते में चलते चलते इतने लोग को हीरे मिले हों इन में से समीर सिंग को 1.41 कैरेट गेदा वाई को 4.93 कैरेट नंद लाल को 2.83 कैरेट छेंद लाल को 0.85 कैरेट निरुपाल को 1.30 कैरेट पन्ना लाल खुश्वाह को 2. 2.00 केरेट भावानी दीन रैकवार को 2.85 केरेट राज किशोर सिंगरॉल को 1.36 केरेट ब्रिंदावन रैकवार को 4.86 केरेट का हीरा मिला है वहीं गुरुवार 11 जनवरी को इंदजीत सरकार को 4.38 केरेट का बेश कीमती हीरा खदान के धेर में पड़ा मिला लेकिन अब सवाल और यह खड़ा हो रहा है कि जब खदान में लोग दिन रात कड़ी मैनत कर पसीना बहा कर हीरे की तलास करते हैं बावजूद उसके उनकी कीमत में हीरा नहीं मिल पाता वहीं दूसरी और एक साल में दस हीरे बगैर खदान खोदे लोगों को मिल गए है जर्गपुर से इंद्रजीत सरकार को पड़ा हुआ है इसका वाजन चार के रट्रक्ति सेंट है और इसको कल की टेट में जमा कर लिया गया है और आनिवाज निलान में उसको रखा जाए है